नमस्कार दोस्तों दोस्तों बिहार पुलिस का 14 मार्च को पेपर हो गया। इसके बाद हम ये देखते हैं कि इसका Expected cut off कितना हो सकता है। और आपको मैं ये भी बता दूं कि अगर आपको ये जानकारी पता चली हो कि बहुत ज़्यादा चीटिंग हुई है, तो चीटिंग हुई है, अगर चीटिंग हुई है, नकल हुआ है, तो कहीं ना कहीं आप ये मान के चलिए कि आपका cut off थोड़ा सा बढ़ सकता है। ये बात अगर बहुत ज़्यादा तरीके से नकल हुआ है तो cut off हाई जा सकता है, जबकि पेपर आपका आसान आया, ठीक है। तो 100 क्वेश्चन आए थे, 100 नंबर के थे, ठीक है, 100 क्वेश्चन 100 नंबर के थे और पेपर आसान आया था, जो कि आपने रिव्यू ऑलरेडी देख लिया होगा। अब हम बात करते हैं कि इसका cut off कितना जाएगा। तो मैं यहाँ आपको मेल फीमेल दोनों की बात करूँगा। पहले मैं बात करता हूँ जनरल वालों की बात करता हूँ, ध्यान रखिएगा, आप स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, ठीक है। मैं बात करता हूँ मेल की और फीमेल की। तो जनरल की बात करता हूँ, जो आपकी मेल की cut off जाने वाली है वो 76 प्लस जाने वाली है, ठीक है। अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में चीटिंग हुई है तो ये cut off हाई भी जा सकता है, लेकिन अभी के अकॉर्डिंग ये 76 प्लस जा रहा है, इतना Expected है, मतलब आगे पीछे 2-4 नंबर आगे पीछे हो सकता है। तो जनरल का cut off 76 जाएगा, जो कि आपका क्या कहते हैं मेल का है, और फीमेल का जो आपका cut off है वो लगभग 69 प्लस जा सकता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं ओबीसी की। तो ओबीसी का जो आपका cut off है वो 70 प्लस जा सकता है, और वहीं बात फीमेल की मैं बात करूं तो आपका 64 प्लस जा सकता है। अगर मैं ईडब्ल्यूएस की बात करूं, ठीक है, ईडब्ल्यूएस की बात करूं तो ये आपका जो है 68 जाने वाला है जनरल का, और फीमेल का जो है आपका लगभग 60 प्लस जा सकता है, ठीक है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे हम बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो है वो है एससी का। तो एससी का देखते हैं cut off कितना जाएगा। एससी का आप देखिए लगभग आपका जो cut off है वो ये मान के चलिए कि लगभग आपका 72 प्लस जा सकता है, मेल की बात कर रहा हूँ, ठीक है। फीमेल की अगर हम बात करेंगे, अगर हम फीमेल की बात करेंगे, सॉरी, इसका जो है लगभग 65 प्लस जा सकता है, ठीक है। मेल फीमेल की बात करेंगे तो 60 प्लस जाएगा, ठीक है, इसका 60 प्लस जाएगा। अब हम वही बात करते हैं एसटी का, तो 60 प्लस जा सकता है मेल का, और फीमेल का जो जा सकता है वो 56 प्लस के आसपास जा सकता है। आपके कितने नंबर बने हैं दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताएं। और लगभग ऐसा ही आपका cut off जाने वाला है। पीटी जो भी आपका पीटी होगा, तो उसका रीज़न मैं आपको बता रहा हूँ कि cut off जो है आप इससे कम नहीं माने। क्यों? क्योंकि पेपर लीक हुआ है बहुत स्तर से, इवन आंसर की भी पहले आ गया है, तो आप ये मान के चलिए कि बहुत सारे प्रूफ भी वायरल हुए हैं जो कि आपने ऑलरेडी देख लिया होगा। तो दोस्तों पेपर का जो है जितना मैंने बताया है उससे ऊपर ही जाएगा, उससे कम जाने के बहुत ज़्यादा कम चांस है। अगर पेपर का जो लीक है, जो चीटिंग है वो कम हुआ है तो लगभग इतना ही जाएगा आपका cut off. आप कितने मार्क्स करके आए हैं कमेंट में ज़रूर बताएं, ठीक है। और साथ में मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप रेलवे आरआरबी ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं, एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों ये है एनटीपीसी और ग्रुप डी का बैच स्टार्ट है अनअकैडमी द्वारा, जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। उसमें एक बार जाके एक बार फ्री क्लास ज़रूर अटेंड करिए, ठीक है। तो आपको क्या है कि जब भी आप फ्री क्लास अटेंड करेंगे तो आपको एक सब्सक्रिप्शन मांगेगा, तो वो सब्सक्रिप्शन आप यूज करिएगा A S two A S two zero two one, ध्यान रखिएगा A S two zero two one, ठीक है। ये आप कोड यूज करिएगा तो आप अनअकैडमी में इनरोल हो सकते हैं फ्री में, ठीक है। तो ये बैचेस हैं, बेस्ट टीचर हैं जो आपके अनअकैडमी में हैं, ये सारे टीचर जो हैं आपके क्लासेस लेने वाले हैं, ठीक है। जितने भी रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम होने वाला है, एसएससी का एग्जाम होने वाला है, आपका क्या कहते हैं बिहार का आगे एग्जाम होने वाले हैं जितने भी, तो ये क्या है अनअकैडमी में सारा लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप ज़रूर जाइएगा और लिंक ज़रूर क्या कहते हैं उसको देखिएगा एक बार। अब हम देखते हैं, ये है हमारा अन वो टेलीग्राम में चैनल, जहाँ की हम बिहार ग्रुप डी की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं और बिहार की तैयारी कर रहे हैं, तो ये दोस्तों आपको क्या है कि टेलीग्राम में सर्च करना है ASHUTOSH शुक्ला ऑफिशियली, ठीक है। तो ये सिक्सटीन के वाले चैनल में ज्वाइन हो जाना है और यहाँ दोस्तों हम क्या है पीडीएफ प्रोवाइड कर रहे हैं इससे रिलेटेड। तो दोस्तों आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं और साथ में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए और साथ में ये भी बताइए कि आप कौन से कैटेगरी में हैं, कितना मार्क्स आ रहा है और क्या आपके आप क्या आपके आसपास कहीं ऐसा चीटिंग हुआ है, तो ज़रूर आप कमेंट में करिए। धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों। बहुत ही मैंने एनालिसिस करके जो स्टूडेंट लोग पेपर देकर आए हैं उसके अकॉर्डिंग ही मैंने cut off बनाया है, तो आपका इतना ही cut off जाने वाला है। और मैं टेलीग्राम में सर्वे भी एक कंडक्ट करा दूंगा, तो वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। धन्यवाद।